Question number three, question number three says a particle of mass m and charge q moving with velocity v enters region 2 normal to the boundary. तो ये रीजन 2 में मैग्नेटिक फील्ड है, ठीक है, और यहाँ से ये परपेंडिकुलरली एंटर हो रहा है, ठीक है। The length of region 2 is L, ये लेंथ हमको एल दिया हुआ है। अब इसमें क्या है कि इसमें हम लोगों ने थ्योरी में भी देखा हुआ है कि डिपेंडिंग ऑन इसके पास कितनी वेलोसिटी है, मतलब बहुत ज़्यादा वेलोसिटी है तो क्रॉस कर जाएगा, ज़्यादा वेलोसिटी नहीं है तो ऐसा हो सकता है कि टर्न होके वापस इसी रीजन में आ जाए, या ऐसे ग्रेस करता हुआ 90 डिग्री पे निकल जाए। तीन केस इसमें बनते हैं। तो अब देखो इसमें एक एक करके सॉल्व करना है। The particle enters region 3 only if velocity v is greater than Q L B upon M. तो देखो हम लोग सीधा सीधा ये बोल सकते हैं कि एंटर होने के तुरंत बाद इसका रेडियस निकालते हैं। देखो तो सपोज ये रहा रीजन 2, ठीक है, और इसका लेंथ हमको एल दिया हुआ है। देखो एंटर होने के बाद जो उसकी वेलोसिटी है उसके डायरेक्शन से हम लोग सबसे पहले फोर्स का डायरेक्शन निकालते हैं। तो अगर हम पॉइंट ओ पे फोर्स का डायरेक्शन निकालें, मैग्नेटिक फोर्स का, using right hand palm rule, तो वो मैग्नेटिक फोर्स का डायरेक्शन इस तरफ आएगा, ठीक है। और मैग्नेटिक फोर्स इस तरफ आने की वजह से मैंने कहा ना कि तीन सिचुएशन है। एक सिचुएशन तो ऐसी भी है कि ये घूम करके वापस रीजन 1 में निकल आए। एक पॉसिबिलिटी ऐसी भी है कि बहुत ज़्यादा वेलोसिटी हुई तो वो रीजन 2 में से रीजन 3 में क्रॉस कर जाए। और एक पॉसिबिलिटी ऐसी भी है जिससे वो जस्ट ग्रेस करता हुआ इस बाउंड्री से 90 डिग्री पे निकल जाए, इस तरह से। तो एक्चुअली तीन पॉसिबिलिटीज हैं। तो अब इसमें से कौन सी पॉसिबिलिटी है ये डिपेंड करेगा रेडियस पे। तो देखो ये जो डिस्टेंस है एल, अगर ये डिस्टेंस इसके रेडियस से बड़ी हुई तो ये वाला केस हो जाएगा, यानी 180 डिग्री का यू टर्न हो जाएगा। तो हम सीधे सीधे बोल सकते हैं कि it will cross region 2, या ऐसे बोलना चाहिए it will reach, it will enter region 3 if इसका जो रेडियस है वो बड़ा हो एल से। और रेडियस को हम लोग लिख सकते हैं M V upon Q B, तो M V upon Q B greater than L, तो यहाँ से आपको मिलेगा कि V greater than Q L B upon M. तो देख लो ध्यान से, हमारा ए ऑप्शन तो करेक्ट आ जाएगा, ठीक है। फिर कह रहा है the particle enters region 3 only if velocity less than, तो ए वाला आंसर सही है, तो बी तो डेफिनेटली सही नहीं है। फिर कह रहा है path length of particle in region 2 is maximum when the velocity is Q L B upon M.
क्यों भाई? पाथ लेंथ इज मैक्सिमम। तो अब एक बात जरा देखना, पाथ लेंथ का मतलब क्या हुआ? तो देखो पाथ लेंथ का मतलब हुआ ये वाली लेंथ से, ठीक है, या ये वाली लेंथ से, या फिर ये वाली लेंथ से। तो कह रहा है कि पाथ लेंथ मैक्सिमम का कितना बन सकती है। तो देखो अगर हम इस एंगल की बात करें तो ये एंगल तो मैक्सिमम हो सकता है 180 डिग्री, लेकिन जब हम एंगल 180 डिग्री करेंगे तो रेडियस कम हो जाएगी, ठीक है ना। तो हमें क्या करना पड़ेगा, सपोज हम इसको एक जनरल टर्म्स में लेके समझते हैं, ठीक है, कि let angle covered in magnetic field, in magnetic field is theta, ठीक है। अगर वो थीटा एंगल कवर कर रहा है तो उस केस में पाथ लेंथ की वैल्यू कितना आएगा? तो पाथ लेंथ को हम लोग सीधे सीधे क्या आर इंटू थीटा लिख सकते हैं, देखिए ध्यान से तो, ठीक है। और रेडियस की वैल्यू अगर हम देखें तो रेडियस की वैल्यू बनेगी M V upon Q B और इंटू थीटा। अब हम चाहते हैं कि ये पाथ लेंथ मैक्सिमम से मैक्सिमम हो, ठीक है। और तो जैसे अगर हम लोग v का वैल्यू बढ़ाएँगे, ठीक है, तो v का वैल्यू बढ़ाएँगे तो इस सिचुएशन से हम लोग इस सिचुएशन में पहुँचेंगे और फिर इस सिचुएशन में पहुँचेंगे, लेकिन क्या थीटा कम होता जा रहा है। अच्छा, अगर हम सिंपली ऑब्जर्व करें तो भी एक पार्ट हमारा हो सकता है। देखो ये वाला जो सिचुएशन है, ये सिचुएशन एक ऐसा सिचुएशन भी तो बनेगा कि जस्ट वो बाहर निकलने के बजाय वो अंदर ही वापस आ गया। तो इस सिचुएशन में भी क्रिटिकल की बात करेंगे तो रेडियस उसकी एल के बराबर ही होगी। तो ये बात हम डायरेक्ट भी बोल सकते हैं कि path length will be maximum, path length will be maximum when it covers semi circle with maximum radius, ठीक है। तो मैक्सिमम से मैक्सिमम रेडियस इसका एल के बराबर हो सकता है, तो इसका मतलब उस सिचुएशन में v की value Q L B upon M के बराबर होगी, यानी फिर ऑप्शन सी हमारा करेक्ट आएगा। और कह रहा है time spent in region 2 is same for any value of v as long as particle returns to region 1। तो एक बात देखना, if particle If particle returns to region one, तो इसका मतलब ये सेमी सर्कल कवर कर रहा है, ठीक है। और सेमी सर्कल कवर करने की सिचुएशन में जो उसका टाइम स्पेंड होगा वो टोटल टाइम का हाफ होगा, मतलब टाइम पीरियड ऑफ रिवॉल्यूशन का हाफ आएगा। और टाइम पीरियड ऑफ रिवॉल्यूशन का हाफ का मतलब होगा वो पाई एम अपॉन क्यू बी, और ये value does not depend on V है, ठीक है ना। ये तो खैर एक प्रॉपर्टी भी है कि चार्ज पार्टिकल का जो सर्कुलर मोशन है उसका जो टाइम पीरियड है वो उसके वेलोसिटी पे डिपेंड नहीं करता है, वो मैग्नेटिक फील्ड पे डिपेंड करेगा और उसके चार्ज और मास पे डिपेंड कर रहा है। तो इसका मतलब ये डी ऑप्शन भी इसमें करेक्ट आ जाएगा, ठीक है ना।